हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है easy kitchenhacks में। आज हम electric rice cooker में छः रेसिपीज ट्राई करने वाले हैं। दाल चावल हो, ग्रेवी हो, मसाला राइस हो, फ्राइड राइस हो, सब कुछ ट्राई करने वाले हैं। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने दो कप चावल ले लिया है और चावल को हमें अच्छी तरीके से धो लेना है, दो से तीन बार अच्छी तरीके से वॉश कर लेना है। तो अब यहाँ पे पानी को फेंक देंगे और साफ़ पानी, मतलब हमने दो कप चावल लिया था तो हमें चार कप यहाँ पे पानी ऐड करना है। चावल जो हमने धो करके रखा था पॉट में डालेंगे और जैसे ही ऑन करेंगे आप, ये वार्म के ऊपर होता है तो आपको इसे कुक के ऊपर स्विच करना होगा। ढक्कन लगा करके हम इसे पका लेंगे। 10 मिनट के बाद देखिए आधा पका हुआ है, 20 मिनट में हमारे चावल पूरे पक जाते हैं। इस राइस को हमें बनाना है फ्राइड राइस, तो इस चावल को हम किसी और बर्तन में खाली कर लेंगे ताकि ये फटाफट से ठंडा हो जाए। और इसी पॉट में हम क्या करेंगे, वापस से पॉट को अच्छी तरीके से वॉश करके हम ले लेंगे। पॉट को मैंने अच्छी तरीके से वॉश करके ले लिया है। इसमें डालेंगे हम ऑयल, तेल डालेंगे और वापस से कुक के ऊपर हमें electric rice cooker को स्विच करना है। ढक्कन लगा के तेल गर्म हो जाए उसके बाद हम डालेंगे बारीक कटी हुई लहसुन। आप चाहें तो अदरक भी डालिए, लेकिन मेरे पास नहीं था। कुछ वेजिटेबल्स मैंने फाइनली चॉप की है जो कि फ्राइड राइस में पड़ती है। सब्जियां आप अपने हिसाब से जो पसंद हो वो डालिए, नहीं तो कुछ स्किप भी कर सकते हैं। मिर्ची डालेंगे, तीखा आप अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा। एक प्याज ऐड करेंगे और प्याज को हमें दो मिनट के लिए भूनना है। और ये देखिए जैसे ही थोड़े से हल्के ब्राउन हो जाए, यहाँ पे हम बाकी सारी सब्जियाँ ऐड कर देंगे। तो मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ बीन्स, कैरेट, कैप्सिकम। आप अपने पसंद की सब्जियाँ इसमें डाल सकते हैं और इन सब्जियों को हमें पाँच मिनट के लिए पकाना है। तो ये देखिए ये पाँच मिनट में अच्छी तरीके से पक जाते हैं और उसके बाद अब इसमें हमने कुछ और चीज़ें ऐड करनी हैं। जैसे कि फ्राइड राइस बना रहे हैं तो चाइनीज़ वाली जितने भी सॉसेस होते हैं, vinegar, chilli sauce, soya sauce, ये सारी हम दो दो चम्मच ऐड कर देंगे। आप कितनी क्वांटिटी में बना रहे हैं उस पर भी डिपेंड करता है, तो थोड़ा सा कम ज़्यादा आप सॉसेस को डाल सकते हैं। एक चम्मच टोमेटो सॉस ऐड किया और बस यहाँ पे जो चावल हमने बना करके रखे थे, ये चावल मैंने बनाए थे आधे घंटे पहले। जब चावल अच्छे से ठंडे हो जाए ना उसके बाद ही फ्राइड राइस बनाइए तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है और बहुत ही खिला खिला राइस बन करके तैयार होता है। तो बस यहाँ पे हमने नमक डाल दिया, काली मिर्च का पाउडर डाल दिया और अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लिया। स्प्रिंग अनियन नहीं था मेरे पास तो मैंने कोरिएंडर लीव्स ऐड कर दिए हैं ताकि थोड़ा सा कलरफुल लगे। और यहाँ पे हमारी चाइनीज़ वेज फ्राइड राइस बन करके बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। यहाँ पे मैंने फटाफट से पाँच मिनट में बनने वाली सोया मंचूरियन भी बना ली थी और इसी के साथ मैंने फ्राइड राइस को सर्व किया है। अब हम बना लेते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी। नेक्स्ट रेसिपी बनाने के लिए यहाँ पे हम सबसे पहले electric rice cooker में पानी डालेंगे और इसे हम अच्छे से बॉईल होने देंगे।
पाँच मिनट में बॉईल होना ये स्टार्ट हो जाता है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे अंडे। तो अंडे को ध्यान से डालिएगा। ये देखिए मैंने ज़ोर से डाल दिया था तो ये फट गया, थोड़ा सा मतलब क्रैक आ गया और सारी मटेरियल जो अंदर की है वो बाहर आ रही है। तो इसलिए थोड़ा सा सावधानी से डालेंगे। इसे हम ढक करके 10 मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे और हमारी जो एग फट चुकी थी, क्रैक आ चुकी थी, वो तो पूरी ही बाहर आ चुकी हैं, लेकिन बाकी सारे अच्छे से बॉईल हुए हैं। अब नेक्स्ट स्टेप हमारा ये है कि हमें अंडों को अच्छी तरीके से इसकी स्किन निकाल करके तैयार कर लेना है। अब वापस से electric rice cooker की पॉट को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और यहाँ पे आप देखेंगे ना, जब आप इसे कुक वार्म से कुक के ऊपर स्विच करेंगे नहीं होगा, लेकिन अगर आप लिड रख देंगे और फिर कुक के ऊपर स्विच करेंगे तो स्विच हो जाएगा आसानी से। जैसे ही पॉट गर्म हो गया, मैंने इसमें ऑयल डाला। ऑयल गर्म करने के लिए वापस लिड लगाया और इसे कुक के ऊपर स्विच किया। अब यहाँ पे मैंने ले लिया है दो प्याज, जो कि मैंने रफली चॉप किया है, दो बड़े साइज़ की प्याज को। इसे हमें तीन मिनट के लिए पकाना है, जब तक ये थोड़े से ब्राउन कलर में नहीं आ जाते हैं। अब इसमें डाल देंगे मिर्ची, लहसुन और थोड़े से काजू। काजू डालने से बहुत ही बढ़िया और रिच फ्लेवर आता है ग्रेवी में, तो ऐड ज़रूर करिएगा, पर अगर नहीं हो तो कोई बात नहीं है। यहीं पे आपको डालना है तो आप अदरक भी ऐड कर दीजिए, लेकिन मैं बाद में जिंजर पेस्ट इस्तेमाल करने वाली हूँ, इसलिए मैंने अभी अदरक ऐड नहीं किया है। यहाँ पे ये सारी चीज़ें अच्छे से भुन गई है, ब्राउन हो गई है, तो इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो उसके बाद हम सारे मटेरियल को ग्राइंडर में डालेंगे, थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसका हम स्मूथ पेस्ट बना करके तैयार कर लेंगे। जिंजर जैसे कि मैंने ऐड नहीं किया था तो मैंने बाद में उसका पेस्ट ऐड कर दिया है। तेल अगर कम लग रहा है थोड़ा सा तो थोड़ा सा ऑयल हम और डालेंगे और जो हमने ग्राइंड करके पेस्ट बनाया है इसे हम इसमें डाल देंगे। इस पेस्ट को हमें छोड़ना नहीं है, लगातार दो मिनट के लिए चलाते रहना है, क्योंकि हमने इसमें काजू डाला है। अगर आप इसे चलाते नहीं रहेंगे तो ये जल जाएगा। दो मिनट तक अच्छे से चलाने के बाद यहाँ पे जितने भी मसाले हैं मैंने ऐड कर दिए हैं। हल्दी powder, garam masala powder, coriander powder, black pepper powder, सारे के सारे मसाले जो भी हैं ऐड कर देने हैं। एक मिनट के लिए इन मसालों को हमें अच्छे से भून लेना है। और अब यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ एक ग्लास पानी। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और एग में हम इस तरीके से कट लगा करके एग को ग्रेवी में ऐड कर देंगे और दो मिनट के लिए हमें इसे पकाना है। और लास्ट में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कसूरी मेथी, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। अगर हो तो डालिए, नहीं हो तो कोई बात नहीं, आप स्किप कर सकते हैं। दो मिनट के लिए ग्रेवी में अंडों को हम पकाएँगे ताकि ग्रेवी में पूरा का पूरा टेस्ट और फ्लेवर आ जाए। लास्ट में डाल दिया है मैंने कोरिएंडर लीव्स, हो तो डालिए, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। और बस यहाँ पे दो से तीन मिनट तक इसे पकाने के बाद हमारी एग करी बन करके बिल्कुल तैयार है।
बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और बहुत ही टेस्टी बन करके ये तैयार होता है। इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है ये रेसिपी। चलिए अब बनाते हैं हम अपनी तीसरी रेसिपी। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने ले लिया है एक बर्तन, इसमें डालेंगे सोयाबीन और सोयाबीन को हमें सोक करना है कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए। तो यहाँ पे मैंने पानी ऐड कर दिया है और इसे सोक होने देंगे। तब तक यहाँ पे हम तीन छोटे साइज़ के टमाटर और एक बड़े साइज़ का प्याज और थोड़ी सी मिर्ची, इसे हमें फाइनली चॉप कर लेना है। अब electric rice cooker को हम ऑन करते हैं और अगर आप इसे ऐसे ही कुक के ऊपर स्विच करेंगे नहीं होगा क्योंकि पॉट बिल्कुल ही खाली है, तो आपको ढक्कन लगाना है और फिर स्विच करना है कुक के ऊपर तो आराम से हो जाएगा। अब इसमें हम डाल देंगे ऑयल। ऑयल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे और उसके बाद हम आगे की चीज़ें ऐड करेंगे। यहाँ पे तेल जैसे ही गर्म हो जाए हम इसमें डालेंगे जीरा और राई, क्यूमिन, मस्टर्ड सीड्स, इसके अलावा मिर्ची ऐड कर देंगे। तीखा आप अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा और जो प्याज हमने लिया था उसे फाइनली चॉप करके हमें ऐड कर देना है। Electric rice cooker बीच बीच में कुक से स्विच होके वार्म पे हो जाता है, तो उस चीज़ का आपको ख्याल रखना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पाँच मिनट के अंदर ही हमारे जो सोयाबीन है अच्छी तरीके से फूल गए हैं। पानी को अच्छे से निचोड़ देना है और उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे कुछ मसाले, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार। इसे अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास दही है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा इससे। प्याज जैसे ही थोड़े से ब्राउन हो जाए हम इसमें ऐड कर देंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट और इसे हम एक मिनट के लिए और भूनेंगे ताकि जिंजर गार्लिक पेस्ट का कच्चापन भी निकल जाए। जैसे ही भुन जाए हम यहाँ पे डाल देंगे टमाटर। मैंने छोटे साइज़ के तीन टमाटर लिए थे तो रफली चॉप किया है और इसे ऐड करके हम इसमें डाल देंगे नमक ताकि टमाटर फटाफट से सॉफ्ट हो जाए। अब यहाँ पे डाल दिया है हल्दी पाउडर, गरम मसाला पाउडर और अच्छे से एक मिनट के लिए भूना है। उसके बाद हम सोयाबीन भी ऐड कर देंगे और इसे हम दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। एक बर्तन में हम ले लेंगे ढाई कप चावल, two and half cup rice. इसे अच्छी तरीके से हमें वॉश करना है, रब कर कर के अच्छे से दो तीन बार से वॉश करना है ताकि जितनी भी गंदगी है चावल में से वो निकल जाए। चावल साफ़ हो जाने के बाद इसमें हम छः कप पानी ऐड कर रहे हैं। जितना हमने राइस लिया है उसका दुगना हमें पानी ऐड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे सोयाबीन भी अच्छी तरीके से भुन गए हैं, पक गए हैं। बीच बीच में इसे आपको चलाते रहना है, बिल्कुल भी भूल नहीं जाना है, नहीं तो ये नीचे थोड़े से चिपकने लगेंगे और जलने लगेंगे। थोड़ा सा ग्रीन पीस भी पड़ा हुआ था घर में तो ये भी ऐड कर दिया है। 20 मिनट में आप देखेंगे कि हमारी सोयाबीन राइस एकदम परफेक्टली बन करके तैयार हो जाते हैं। Electric rice cooker को अब हम बंद करेंगे और हमारी सोयाबीन राइस बन करके बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। इस रेसिपी को आप एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा।
आप इसे 30 मिनट में, आधे घंटे में आराम से बना लेंगे और खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। अब हम बनाते हैं नेक्स्ट रेसिपी। यहाँ पे मैंने electric rice cooker को ऑन किया, इसमें डाला है मस्टर्ड ऑयल। अब इसे देखिए, सेम वही तरीका, आप कुक के ऊपर स्विच करेंगे तो नहीं होगा, पर ढक्कन लगा के करेंगे तो आराम से हो जाएगा। ये चीज़ मैं बार-बार इसलिए बता रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा कमेंट आते हैं कि आप पूरी कुकिंग कर लेते हैं, आपका electric rice cooker कुक के ऊपर स्विच हो जाता है पर हमारा नहीं हो रहा है, तो हम कुक कैसे करें, कुकिंग कैसे करें, इसलिए मैं बार-बार बता रही हूँ। तो तेल गर्म होते ही मैंने यहाँ पे डाल दिया है जीरा, राई और इसके अलावा मैंने एक बड़े साइज़ का प्याज फाइनली चॉप किया था, इसे भी ऐड कर दूँगी। और प्याज को हमें ब्राउन कलर आने तक भूनना है। जब तक प्याज ब्राउन कलर में नहीं आ जाता, यहाँ पे ग्राइंडर में हम डाल देंगे अदरक, मिर्ची, लहसुन और तीन बड़े साइज़ के टमाटर। इसका पेस्ट बना करके हम बिल्कुल रेडी कर लेंगे। और जब प्याज हमारे इस तरीके से ब्राउन कलर में आ जाए, ये आप देख सकते हैं बिल्कुल ब्राउन कलर में आ जाए, तब हम यहाँ पे ये पेस्ट ऐड कर देंगे। एक मिनट के लिए भूनेंगे बस। उसके बाद यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आलू और यहाँ पे हरे मटर भी हैं तो मैं ये भी ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो सिर्फ अपनी पसंद की सब्जियाँ जो भी डालना है डाल सकते हैं। अब इसे ढक करके हमें पकाना है, पाँच से छः मिनट के लिए पकाना है और बीच-बीच में इसे चलाते रहना है ताकि ये नीचे तले में चिपक ना जाए। पाँच से छः मिनट तक पकाने के बाद इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, रेड चिली पाउडर। तीखा अगर कम खाते हैं तो थोड़ा कम भी डाल सकते हैं। एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, काली मिर्च का पाउडर और इसे हम एक मिनट के लिए और भून लेंगे। अगर आपको किसी भी स्टेज पे ये लग रहा है कि नीचे चिपकने लग गया है या फिर जलने लग गया है तो आप थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। मसाले अच्छे से भुन जाने के बाद मैंने यहाँ पे दो बाउल पानी, मतलब दो कप पानी का इस्तेमाल किया है। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और इसे ढक करके हमें अब तब तक पकाना है जब तक हमारे आलू और मटर अच्छी तरीके से नहीं पक जाते हैं। इसे पकने में आराम से 20 से 25 मिनट का टाइम लग जाता है। तो ये देखिए थोड़े से कच्चे हैं, अभी पूरी तरीके से मैश नहीं हो रहा है ईज़िली। मैंने इसे पाँच मिनट के लिए और पकाया है। अब वापस से मैं एक बार आलू को चेक कर लूँगी। मटर तो फिर भी जल्दी से पक जाते हैं, लेकिन आलू को पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है। यहाँ पे हमारी आलू मटर बन करके तैयार है। लास्ट में डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और यहाँ पे आलू मटर की ग्रेवी बन करके बिल्कुल तैयार है electric rice cooker में। इस रेसिपी को आप ट्राई ज़रूर करिएगा। तो चलिए अब हम बनाते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी। एक और एग की रेसिपी बनाने के लिए हमने ले लिए हैं कच्चे अंडे और कच्चे अंडों से ही हमें इसे बनाना है, बॉईल नहीं करना है। चलिए electric rice cooker को ऑन करते हैं और इसे थोड़ा सा गर्म हो जाने के बाद इसमें हम डाल देंगे ऑयल। मैं यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप किसी भी तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं जो भी यूज़ करना चाहते हैं। तेल जैसे ही थोड़े से गर्म हो जाए हम यहाँ पे डाल देंगे जिंजर और गार्लिक। मैंने इसे कद्दूकस करके ग्रेट करके लिया हुआ है। इसे हमें ऐड करना है और एक मिनट के लिए या फिर कुछ सेकंड्स के लिए भूनना है। और इसमें डाल देंगे मिर्ची और दो मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने फाइनली चॉप किया है, इसे भी ऐड कर देंगे। प्याज को हमें ब्राउन कलर आने तक पकाना है, तो बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे। ऑयल मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा और ऐड किया है। तीन मीडियम साइज़ के यहाँ पे टमाटर लिए हैं, तो यहाँ पे ग्रेटर की हेल्प से ही मैं ग्रेट कर ले रही हूँ। अगर आप चाहते हैं तो इसे ग्राइंड करके भी बना सकते हैं। तो प्यूरे बना करके बिल्कुल रेडी है। यहाँ पे हमारा प्याज भी अच्छे से देखिए ब्राउन हो चुका है और बीच-बीच में इसे चलाते रहना है, नहीं तो देखिए ये नीचे इस तरीके से चिपकने लग जाएगा। हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर प्यूरे। अब डालेंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, गरम मसाला powder, black pepper powder, काली मिर्च का पाउडर और इन सारी चीज़ों को हम थोड़ी देर के लिए भूनेंगे। एक मिनट से भी कम का टाइम लगेगा भूनने में। तो ये देखिए हमारे मसाले यहाँ पे जैसे ही अच्छे से भुन जाए, अब इसमें हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा पानी देंगे ताकि ये नीचे तले में ना चिपके। और इसके बाद हम इसमें एक उबाल आने देंगे, मतलब दो से तीन मिनट के लिए इसे बॉईल होने देंगे ताकि जो पानी हमने ऐड किया है अच्छे से पक जाए। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और अच्छी तरीके से एक बार मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे हमने अंडों को तो बॉईल किया नहीं है, तो हमें क्या करना है, अंडों को हमें इसी तरीके से क्रैक करना है और कच्चे अंडों को ही हमें ग्रेवी में डालना है। और डालने के बाद हमें इसे बिल्कुल भी चलाना नहीं है, बस ढक्कन लगा करके इसे पकने देना है। पाँच से छः मिनट में हमारे अंडे अच्छी तरीके से पक जाते हैं। ये देखिए आप देख सकते हैं कि अंडों को पकने में बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तो पाँच से छः मिनट में ही ये अच्छे से बॉईल होके पक जाते हैं और हमारी नए तरीके की एग करी बन करके बिल्कुल तैयार है, जिसमें आपको अंडे बॉईल करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लास्ट में डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। जेंटली मिक्स करेंगे, मतलब तोड़ेंगे नहीं, बस एक बार हल्के से मिक्स कर देंगे। और यहाँ पे हमारी एग करी बन करके बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। इस रेसिपी को भी आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको ये सच में बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। हमारी लास्ट रेसिपी है दाल चावल। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने तूर दाल ले ली है और तूर दाल मैंने डेढ़ कप लिया है। तो electric rice cooker के साथ जो कप आता है उसी से मैंने मेजर किया है। और rice भी हमें डेढ़ कप ले लेना है, मतलब आप जितना बनाना चाहते हैं, जितनी क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आपको लेना है। तो मैंने rice एंड दाल दोनों ही वन एंड हाफ कप लिया है और दोनों को ही हमें अच्छी तरीके से वॉश कर लेना है। चावल को भी हम दो से तीन बार अच्छी तरीके से वॉश करेंगे और दाल को भी हमें दो से तीन बार अच्छी तरीके से वॉश करना है।
आप चाहें तो दाल चावल को 10-15 मिनट पहले भिगो करके रख सकते हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है। अच्छे से वॉश करने के बाद यहाँ पे मैंने पॉट डाल दिया और धुली हुई तूर दाल को हम electric rice cooker के पॉट में डायरेक्ट डाल देंगे। अभी हमने इसमें पानी ऐड नहीं किया है तो मैं आपको मैशर करके बताती हूँ कि हमें कैसे डालना है। उससे पहले हम यहाँ पे दाल में डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार और हल्दी पाउडर डाल देंगे, टर्मरिक पाउडर। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने डेढ़ कप तूर दाल ली थी, तो यहाँ पे मैं चार कप पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। वैसे हमें बाद में और पानी ऐड करना होगा, मैं आपको दिखाऊंगी। और चावल हमने डेढ़ कप लिए थे, तो इसमें हमें तीन कप पानी का इस्तेमाल, मतलब दुगना पानी का इस्तेमाल करना है। अब चावल को हम एक टिफ़िन में डाल देंगे और टिफ़िन का ढक्कन अच्छी तरीके से बंद कर लेंगे। हमें इस तरीके की टिफ़िन लेनी है कि चावल उसमें डालने के बाद टिफ़िन आधा खाली होना चाहिए, क्योंकि पकने के बाद चावल की क्वांटिटी दुगनी हो जाती है। और आप पाँच मिनट के बाद देखेंगे तो ये थोड़ा सा उबलना स्टार्ट हुआ है, इसे ढक देते हैं। और चावल को पकने में टोटल टाइम जो लगता है 20 मिनट का टाइम लगता है और दाल को पकने में जो टोटल टाइम लगता है वो 45 टू 50 मिनट्स का टाइम लगता है। तो उस हिसाब से मैं आपको दिखाऊंगी। तो ये देखिए यहाँ पे टोटल 20 मिनट्स हो चुके हैं और मैं एक बार अपने चावल को ओपन करूंगी, लेकिन उससे पहले electric rice cooker को हमें बंद करना होगा ताकि हम जल ना जाए और भाप जो स्टीम हमारे हाथ पे ना लग जाए। तो यहाँ पे बंद करने के बाद आप देख सकते हैं कि हमारा चावल अच्छी तरीके से पक चुका है। तो चावल की टीन को हम यहाँ पे बाहर निकाल लेते हैं क्योंकि ये ऑलरेडी पक चुका है, तो अंदर रख के कोई फ़ायदा नहीं है। तो इसे निकाल लेते हैं क्योंकि चावल जो होते हैं 20 मिनट में ही पक जाते हैं, लेकिन दाल को पकने में दुगना टाइम लगता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो दाल है वो आधा कुक हुआ है, अभी तक पूरा पका भी नहीं है। अब यहाँ पे हम पानी और ऐड करेंगे और इसमें मैं मिर्ची भी डाल रही हूँ और एक टमाटर भी ऐड कर रही हूँ। इसे हम 20 मिनट के लिए और पका लेंगे और 20 मिनट के बाद आप देखेंगे तो हमारी दाल अच्छी तरीके से बन करके तैयार हो गई है। हम स्टार्टिंग में अगर ज़्यादा पानी एक साथ ही डाल दे तो, तो प्रॉब्लम ये होती कि फिर टीन को रखने की जगह नहीं बचती और आ, पानी जो है बाहर भी बह सकता था, इसलिए हमें आधा पानी बाद में डालना था, आधा पहले डालना था। यहाँ पे हमारी दाल और चावल दोनों ही बन करके तैयार है। इसे सर्व कर लेते हैं हम। आप देख सकते हैं हमने जो टमाटर भी दाल में ऐड की थी वो भी अच्छी तरीके से एकदम मैश होके पक चुकी है। अगर मैं आपको टोटल टाइम बताऊं तो ये दोनों बन करके तैयार हुए हैं एक घंटे में। 20 मिनट में चावल को मैंने बाहर निकाल लिया था और दाल को पकने में पूरे 45 टू 50 मिनट्स का टाइम लगता है। इस तरीके से आप electric rice cooker में दाल और चावल दोनों एक साथ बना करके तैयार कर सकते हैं। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।